देखिए, मूल विषय क्या था? मूल विषय इतना था, सरकार और प्रशासन के अंतर को जब तक राजनीतिक दल नहीं समझेंगे तब तक ऐसी गलतफहमियां बनी रहेंगी।
जी।
सरकार एक राजनीतिक पार्टी को बिल की के से जन्म लेती है, है ना, जिसमें मंत्री और मुख्यमंत्री या केंद्र है तो प्रधानमंत्री होते हैं। ब्यूरोक्रेसी या जिसको एडमिनिस्ट्रेशन बोलते हैं वो अलहदा चीज है। और भारत की जो व्यवस्था है <clears throat> उसी में उत्तर प्रदेश की व्यवस्था है। ऐसा तो नहीं उत्तर प्रदेश की व्यवस्था जापान के नियमों से संचालित होगी, जो भारत के नियमावली है उसी संचालित उत्तर प्रदेश, उसी से छत्तीसगढ़, उसी से मध्य प्रदेश। उस व्यवस्था में ब्यूरोक्रेसी के पास बहुत सारी ताकतें हैं, एक, और ताकतों के अलावा दूसरा एक और अच्छा है ये कि उतना बड़ा आ, वो है तंत्र, ये सिस्टम है, जरूरतें हैं, और जब महामारी हो जाए तो इतनी अफरा तफरी हो जाती है कि राजनीतिक नेतृत्व कोई भी हो उसकी डिपेंडेंसी ब्यूरोक्रेसी पर ही रहेगी।
जी।
डिलीवरी मैकेनिज्म तो वही है।
जी।
मान लीजिए आज मैं मुख्यमंत्री हूं और मैंने कहा कि भाई सबको ऐसा करो, तो कौन करेगा? बाबू ही करेगा ना, सरकारी मुलाजिम भी करेगा, दरोगा करेगा, सिपाही करेगा, तहसीलदार करेगा, वही लोग करेंगे, पटवारी।
जी।
ऐसा तो संभव नहीं कि सरकार में बैठा सरकार ये फैसला कर दे कि मेरी पार्टी के लोग सबको पैसा ट्रांसफर करेंगे, उनको तो पासवर्ड नहीं मिल सकता ना। ना, वो स्वैच्छिक कार्य कर सकते हैं एनजीओ के तौर पर, लेकिन ऐसा तो हो नहीं सकता कि वो सरकार के बिहाफ पर काम करने लगे और रिप्लेस कर दें ब्यूरोक्रेसी को। नहीं ना, समस्या वहां पर आती है। ब्यूरोक्रेसी भी आवश्यक हिस्सा है, इससे भी इनकार नहीं कर सकता मैं। सब अच्छे हैं, सब अच्छे हैं ये भी नहीं मान सकता, और सब खराब है ये भी नहीं मानता कभी। तब क्या रास्ता निकाले बीच से? तब रास्ता ये निकलना चाहिए कि जहां जहां कमियां हैं, जहां जहां छेद हैं, वहां वहां एमसील लगाते चले। लेकिन वो एमसील लगेगा तभी जब हम पहले खुले दिमाग से कमी पर चर्चा कर लेंगे। अगर चार जिले के डॉक्टर्स ने भी मुझे कभी फोटो भेजी अपने खाने की और उस पर चिंता जताई, तो इसके पीछे जिम्मेदार तो है ना तंत्र। वो सीएमओ देखता हो, डिप्टी सीएमओ देखता हो, मुझे पता नहीं। मुझे बताया गया था कि शायद सीएमओ साहब ही देखते हैं ये खाना पर्ची सब। क्यों भाई, पांच सौ रुपए कम है क्या? क्यों नहीं अच्छा खाना मिला?
फिर वही बात आती है, क्वारंटाइन सेंटर्स में चाहे दस फ़ीसदी ही सेंटर रहे हो, जहाँ अव्यवस्था रही हो, क्यों रहेगी अव्यवस्था? जब पैसा पूरा गया, प्लान पूरा मुकम्मल गया, तो अव्यवस्था क्यों है और क्यों क्षम्य हो अव्यवस्था? वो हमारे परिवार के लोग हैं जो क्वारंटाइन में हैं, वो अपराधी थोड़ी ना कि जेल में ठूस दिया उनको। उनको टीवी भी मिलना चाहिए, अच्छा बिस्तर भी मिलना चाहिए, समय पर दो वक्त खाना मिलना चाहिए, चाय मिलनी चाहिए, अदरक मिलनी चाहिए, आंवला मिलना चाहिए, कच्ची हल्दी मिलनी चाहिए। क्या दिक्कत है? जनता का टैक्स का पैसा है, अधिकारियों का तनख्वाह का पैसा तो है नहीं कि उनकी कृपा पर निर्भर हो। ये मूल विषय है इन मूल विषयों पर जब तक हम नहीं चिंतन करेंगे, और एक अंतिम बात कहूंगा, छो, छोटा मोटा अनुभव हमको भी है।
जी।
पत्रकार वाजपेयी जी कहा करते थे कि भाई पत्रकार और राजनेता का जो संबंध है, राजनेता को आप दूल्हा मान लीजिए, लेकिन बाराती पत्रकार होता है, और व्यक्ति दूल्हा तो एक ही बार बनता है, बाराती तो कई सौ बारात करता है अपने जीवन काल में, है ना
जी।
तो हमने तो बहुत सारी सरकारें देखी, बहुत सारे व्यवस्थाएं देखी हैं। उस अनुभव के आधार पर मैं कह सकता हूं, तंत्र पर नियंत्रण सबसे कठिन काम है। तंत्र इतना विचित्र एक मकड़ जाल है, हमको आपको गोली खानी हो किसी बीमारी की तो पानी चाहिए, ये गोली मुंह में रखता है और निगल जाता है, पानी की जरूरत भी नहीं। ऐसे ही तंत्र सरकारें भी इनहेल कर लेता है
जी।
और जब पता लगता है तब तक हो जाती है देर। इसलिए जरूरी यह है कि न केवल सजा मिले, बड़ी सजा मिले, निर्णायक सजा मिले, और उस सजा की मुनादी भी हो, ताकि अगर एक जगह का तहसीलदार गड़बड़ करे तो वो देख बाकी प्रदेश भर के तहसीलदार को सबक जाए कि भाई उन्होंने गड़बड़ की थी, उनको इतना बड़ा दंड मिला, इसलिए अब इस ओर कभी सोचना नहीं।
बिल्कुल।
तब जाके ऐसे समय में ये रास्ता, क्योंकि अब हम ये उम्मीद करें कि लोगों में खुद नैतिकता आ जाएगी इतनी जल्दी, ये संभव नहीं। इस देश में इतने साधु संत, इतने धर्म ग्रंथ हो गए, उनको पढ़ के नैतिकता नहीं आई तो अब क्या आ जाएगी? केवल यह है हम सजग रहे, सचेष्ट रहे, सतर्क रहे, और जहां ऐसे व्यक्ति को पकड़े या ऐसी संस्था को पकड़े उसको निर्णायक दंड दे, सार्वजनिक तौर पर दंडित किया जाए, ताकि एक सबक पूरे बाकी जो लोग मन में ऐसी इच्छा सजोए हो कि या खुदा कुछ हमको भी ऐसा मौका दे कि मैं भी कुछ हेरा फेरी करूं, वो लोग कम से कम डरे।
जी।
वर्षा आप समय नहीं है, फिर फिर अगले हफ्ते कभी कोई विषय रखेंगे तो आपसे बात करेंगे। धन्यवाद।